इस वीडियो के अंदर top 5 NIT जो के इंडिया में प्रेजेंट है उनके बारे में बात कर रहे होंगे उनके बारे में छोटा-छोटा सा review ले रहे होंगे चोटा-चोटा सा क्या मैं कोशिश करूँगा अच्छे से deep dive दी चला जाओं और आपको अच्छे से उनके बारे में बताने के साथ सा rank भी बता रहूँगा आपको कितनी चही होगी उस college में admission के लिए शुरू करते हैं हमारी पहली NIT से जिसका नाम है NIT त्रिची या फिर NIT त्रिचे पली computer science में admission के लिए आपको अपनी screen पे ranks दिख रहे होंगे आपको कितनी चही है आप यह पूर का पूरे refer कर सकते है इंडिया का नंबर वन NIT और कुछ तो IIT के उपर भी आता है college लास्ट की कुछ सालों से अंडर 10 ही इसकी NIRF रेंकिंग रही अब तक 8001 से भी जादा का इसका बड़ा campus है average package is around 30 lakhs per annum and median package is around 11 lakhs per annum इसमें बुरी बात यही है कि एक गर्मी बहुत जादा होती है और जो लोग north की side से जारे है उनको language का थोड़ा जादा barrier हो सकता है बाकि time के साथ में वो भी बुलकुल अच्छे से सही हो जाता है English में भी बात कर लेते हैं लोग कई लोग जो होते हैं वो south की भी language सीख लेते हैं 50% 50% यह ratio मारा चलता रहता है बाकि NIT के बारे में अगर अच्छी चीज होंगे बात कुरू सब को अच्छा ही अच्छा है बह This is all about the NIT त्रेचेपली सेकेंड नमबर पर आता है मारा NIT राहर कहला आइटी खड़कूर के बाद में इसका सबसे बड़ा campus है सबसे बड़ा IIT खड़कूर का है बस campus को इधार करो ठेक है है IIT खड़कूर के बाद में सबसे बड़ा campus है 1200 एकड से जादा बड़ा इसका campus है NIT और और कहला का Computer Science Medmission लेने के लिए आपको अपनी screen पर उसकी cut-off देख रही होगी आप फट आफट से इसको screenshot ले सकते हो या फिर no down कर सकते हो average packages का 11 lakh पर रहनम है और median packages का 7 lakhs पर रहनम है यहर अगर मैं fees की बात करूँ न तो fees जो होती है NIT इसके अंदर और वो करीबन करीबन आपको हुस्टल मैस बगेर सब कुछ मिला मिलू के 10 से 12 lakh आपको पूरे 4 साल की इपनी B.Tech जो है वो पढ़ने वाली है बाकी NIT और IIT अगर आप admission ले लेते हैं तो आप loan तो बहुत ज़दा असानी से आपको मिल जाता है कोई भी मतलब कोई भी का मतलब है bank आपको loan देना चाहता है अगर आप IIT NIT से belong करते हैं किसे अच्छे तो boys के लिए इस college के अंदर कोई भी curfew timing नहीं है तो आप रात को भी पूरे campus के अंदर घूम सकते हैं pollution free campus है हरा भारा campus है कौन की बात कर लेते हैं अच्छाई तो बहुत सारी है इस college में बिकार चीज़ क्या है वो गर्मी है जो सबसे ज़्यादा बिकार लोगों को लगती है और दूसी जो चीज़ जो सबसे ज़्यादा लोगों को बिकार लगती है वो है हमारी attendance policy कि आपको 75% या उससे ज़्यादा की attendance मेंटेन करनी ही करनी पड़ेगी इस college में थर्ड नाइटी हमारा नाइटी सूरतकल computer science madmission के लिए आपको इसका भी अपने screen पे आपको दिख रहा होगा आप इसको screenshot ले सकते हैं फिर आप नोट डाउन कर सकते हैं कि आपको कितनी rank चाहिए होगी to get admission in NIT सूरतकल के पास में अपना खुद का private beach है location बहुत ज़्यादा premium बहुत ज़्यादा अच्छी है NIT सूरतकल की 300 अकर से ज़्यादा बड़ा इसका campus है 13 is the average package यानि 13 lakhs per annum is the average package for this college and 10 lakhs per annum is the median package for this college lush green इसका campus है बहुत ज़्यादा हरा भरा इसका campus है दोनों terms में आप college के अंदर swimming pool है मैं आपको इस समझाना चाहता हूं swimming pool बहुत college हो में होता है लेकिन swimming pool कहने लायक NIT सूरतकल के अंदर है boys और girls की timing's अलग होती है swimming pool के लिए obviously 4th college है हमारा NIT वारंगल इसमें admission के लिए भी आपको भाई अपनी screen के ऊपर पूरी की पूरी कुरी cut off दिख रहे ह कि समने बहुत जादा research opportunities आपको मिल जाती है आप इसमें अगर आगे बढ़ना चाहते है research की वे में तो average packages का 14 lakhs per annum है और median packages का 10 lakhs per annum है यहां पर girls के लिए कफ्यू timing's है तो दुख तो है थोड़ा girls के लिए boys के लिए भी होगे फिर तो fifth and last NIT है हमारा NIT इलाबाद जिसको M N N IT प्रियागराज भी का जाता है फिर अलाबाद भी का जाता है इस college ने पिछले कुछ सालों में बहुत सारे record तोड़े हैं और अगर आप त्रिची सूरतकल rawr के line को छोड़ के अगर आप इसमें भी जा रहे हैं तो कोई बहुत बड़ी संधे वाली बात नहीं आप जा सक सकते हैं इसका package एकदम से चलांग मारा है और एकदम से भी ऐसा नहीं कि एकी साल के लिए मारा है constantly बहुत ज़्यादा अच्छा ये college परफॉर्म कर रहा है 222 एकड का इसका campus है average package 17 lakhs पर एनम और median package 13 lakhs पर एनम बहुत बड़ी बात होती है average 17 और median हमारा 13 और international packages भी इससे बहुत ज़ादा है बिकार बात कर लेते हैं सारी चीज़ तो अच्छी है campus अच्छा है campus बड़ा है सब चीज़ बढ़ियां बढ़ियां चल रही है सारे facilities आपको मिल जाती है 75% attendance maintain करना जरूरी है और एक और दुख की बात में अगर आप इसके अंदर admission लेना चाहते हैं और आप general category से belong करते हैं तो भाई साथ 10-20,000 rank अंदर आना पड़ेगा और computer science से तो आपको 12,000 rank अंदर आना पड़ेगा तो this is the con only बाके con नहीं है you should take it as a motivation this is all about the all 5 NITs जो की बहुत जादा ऊपर आते हैं हमारे इंडिया में अगर आप IITs नहीं ले पाते then after that you should consider these 5 NITs before any college that's all for this video बाके मिलते हैं ऐ देंक्स यार कुट वोले टाट टाट